नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए एक horrer story, भूत की कहानी। दोस्तों, ये कहानी बंगला में है, जिसके लेखक हैं डॉक्टर गौरी दे, और इस कहानी का मैंने हिंदी अनुवाद किया है। कहानी का नाम है रात के अतिथि, रात का अतिथि। बंगला में इसका नाम है rater athithi। तो शुरू करते हैं। मैंने बंगला से हिंदी में अनुवाद किया, इसलिए कुछ वाक्य बदल सकते हैं। तो चलिए शुरू करें कहानी rater athithi, रात का अतिथि। अचानक ऑफिस के एक काम के कारण मुझे कूच बिहार दौड़ना पड़ा और कूच बिहार का नाम सुनते ही मुझे याद आए अपने दोस्त रजत की। रजत मेरे बचपन का दोस्त था, मुँह लगा दोस्ती कह सकते हैं। मेरे स्कूल का दोस्त था और कहना गलत ना होगा कि वह मेरा अंतरंग मित्र भी था। स्कूल के समय से ही हम लोग हमेशा साथ साथ रहते, एक साथ एक ही बेंच पर बैठते और एक दूसरे की पढ़ाई में मदद भी करते थे। एक दूसरे के परिवार भी जुड़े हुए थे। मेरे पिताजी डॉक्टर थे और रजत के परिवार से अगर कोई भी बीमार पड़ता तो उसे देखने की कभी फीस भी नहीं ली जाती थी। इस तरह की थी हमेरी और रजत की दोस्ती। बड़े भी हम लोग साथ साथ हुए, एक ही शहर में थे, किंतु कुछ दिन बाद जब रजत का तबादला बिहार में हो गया, कूच बिहार में हो गया, तो उसको जाना पड़ा। किंतु इस उम्र में आकर के भी हम दोनों बच्चों की तरह बिछड़ते हुए इतना रोए कि क्या कहें। उसके बाद हम लोगों ने एक दूसरे से चिट्ठी और फ़ोन पे बातचीत करना नहीं छोड़ा। पहले पहले तो हर दूसरे रोज़ हम लोग एक दूसरे को चिट्ठी लिखते थे, किंतु धीरे धीरे ये सब कम होता गया और कुछ सालों बाद महीने दो महीने में एक चिट्ठी या फ़ोन ही हमारा सहारा रह गया। इस तरह जब कूच बिहार का नाम सुना और रजत की बात याद आई तो मैं उछल पड़ा और मैंने निकलने से पहले ही उसको फ़ोन कर दिया कि मैं सीधा कूच बिहार से तेरे घर में आ रहा हूँ, स्टेशन से ही। हावड़ा से कामरूप एक्सप्रेस पकड़ करके मैं सीधा कूच बिहार पहुँचा। वहाँ पर मैंने देखा कि एक आदमी मेरे ऑफिस का मेरा नाम का बोर्ड लेकर के खड़ा हुआ है। दूर से ही मुझे लिखावट समझ में आ गई। अपना नाम देखकर मैं उसके साथ हो लिया। कूच बिहार के स्टेशन से बाहर निकलकर मैं सीधा पहले ऑफिस गया और ऑफिस जाते समय मैंने शहर देखा। शहर बहुत ही खूबसूरत है, एकदम पिक्चर की तरह सजा सजाया सेट लग रहा था।
कहते हैं कि ये जमींदारों का शहर है, इसलिए काम की छुट्टी के बीच बीच मुझे शहर घूमने की बहुत इच्छा होती, किंतु काम इतना ज़्यादा था कि दो तीन दिन कैसे ही निकल गए पता ही नहीं चला और मैं रजत से भी मिल चाह करके भी मिलने ना जा सका। रजत का फ़ोन आया तो मैंने उसको बताया, किंतु रजत ने गुस्सा होकर के कहा कि मात्र पाँच दिन के लिए तो आया है, अभी ये ज़्यादा काम ज़्यादा काम मुझे मत सिखा, इससे अच्छा है कि तुम घर पर आ ही मत। उसकी नाराज़गी देखकर मैंने उसी दिन रात को उसके घर में जाने का सोचा और जाते समय मैंने सोचा कि क्यों ना उसके साथ छोटा मोटा सा मजाक कर लिया जाए। मैंने बाजार से दाढ़ी मूछ ले ली और सर पे भी पगड़ी बांध ली। घर जाकर मैंने उसका दरवाज़ा खटखटाया तो पहली बार तो मुझे पहचान ही नहीं पाया। दरवाज़ा खोला और उसने पूछा, आप कौन हैं, आपको कौन चाहिए? मैंने बोला, आप चाहिए। सुनकर उसे गुस्सा आया और बोलता ही जा रहा था कि मैंने कहा, क्यों आपने मुझे पहचाना नहीं? रजत ने गौर से मेरी तरफ देखा तो उसकी आंखें बड़ी हो गई और एकाएक मेरे को अपने गले से लगा लिया और बोला, मौली मौली जल्दी बाहर आओ, देखो कौन आया है। मौली उसकी बीवी का नाम था। बस फिर तो जो चिल्ला चिल्ली शुरू हुई, चाय नाश्ता खाना और उसके बाद रात भर बातें बातें ही थी कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। और ख़ासकर उस रात को तो हम सो ही नहीं पाए, जैसे जमा किया हुआ मैल निकल रहा हो, इतनी बातें। अगले दिन ऑफिस से आने के बाद रजत ने गाड़ी का बंदोबस्त किया और उसके बाद हम तीनों रजत, मैं और मौली शहर घूमने के लिए निकल गए। राजबाड़ी, देवी बाड़ी, सागर दीघी, राज दीघी, मदन मोहन मंदिर, कितनी खूबसूरत जगहें हैं घूमने के लिए। अतीत के ज़माने की जमींदार के घर देखकर मुझे बहुत खुशी हुई। हम लोग बहुत दूर तक घूमने गए, बाहर ही खाना खाया और काफ़ी रात गए घर को आए। घर आकर के मैंने कहा कि कल कहीं जाने आने का प्रोग्राम मत रखना, सारा दिन आज घूम कर के बहुत थक गया हूँ, परसों तो जाना ही है, कल सारा दिन घर पे रह कर के हम लोग बातचीत करने में ही बिता देंगे, इसलिए कल कोई प्रोग्राम मत रखना, कहकर मैंने कहा। तो रजत कुछ सोच में पड़ गया, पर उसने कुछ बोला नहीं। अगला दिन शनिवार था और उसके बाद हम तीनों सोने चले गए। अगले दिन शनिवार को मैंने देखा कि घर में बहुत हलचल हो रही है। रजत बाजार लेने गया हुआ है और मौली सुबह से ही रसोई घर में व्यस्त है। किंतु आज रजत का व्यवहार मुझे कुछ अनमना सा लगा, जैसे हर काम वो अन्यमनस्क होकर के कर रहा है। फिर भी मैंने कोई प्रश्न नहीं किया।
मौली भी तरह तरह के पकवान रसोई घर में पका रही थी। मुझे लगा कि मेरे लिए क्यों ये सब काम कर रही है, मैंने तो नहीं कहा था। आज तो वैसे भी हम सब बातचीत करके ही समय बिता देना चाहते थे। दोपहर के खाना को खाना खाने जब हम लोग बैठे तो देखा टेबल पर कुछ विशेष तो था नहीं। फिर ये सवेरे से क्या तैयारी कर रहे थे? और रजत भी सवेरे से कुछ बाजार गया हुआ था, इतना सामान लेकर आया था। मैंने कुछ पूछा नहीं, पर ज़्यादा देर तक अपने कौतूहल को दबा नहीं सका। मैंने रजत से पूछा, किंतु रजत ने अनमने भाव से कहा कि रात को कुछ लोगों को खाने पर बुलाया है। मैंने सुना कि कहीं खाने पर बुलाया है तो मेरे रहने से कोई परेशानी तो नहीं है? अगर कहो तो मैं। मेरी बात को रजत ने बीच में ही काट दिया। अरे कैसी बातें करते हो, तुम्हारे रहने से क्या परेशानी होगी? मैंने फिर पूछा, अच्छा कौन आ रहे हैं? उसने उसका जवाब नहीं दिया और बड़े अनमन अनमने तरीके से ही बोला, रात को ही मिल लेना। इस दौरान मौली एकदम शांत थी। इसके बाद दोनों खड़े हो गए और रजत बोला, तू अभी आराम कर, शाम की चाय पर मिलते हैं। किंतु शाम की चाय पर भी दोनों चुप थे। मुझे अजीब सा लगा, किंतु इस बार मैंने अपनी जिज्ञासा को दबा लिया। मौली ने रात को आठ बजे खाने की टेबल सजा दी और घर में किसी तरफ से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। सारा वातावरण बहुत ही बोझिल सा, अशांत सा हो रहा था। एक घड़ी में भी टिक टिक की आवाज़ सुनाई दे रही थी। घड़ी में जब ठीक नौ बजे घर के दरवाजे पर आहिस्ता से ठक ठक हुई। मुझे बहुत हैरानी हुई कि कॉलिंग बेल के रहते हुए कौन दरवाजा इतने आहिस्ता से खटखटा रहा है। किंतु खटखट की आवाज सुनते ही रजत हड़बड़ा के जल्दी से उठा और दरवाजा खोल दिया। वहां तो कोई था ही नहीं, पर दरवाजा खुलते ही एक ठंडी हवा का झोंका आया और उस बेहद ठंडी हवा ने मेरी हड्डियों को अंदर तक कपकपा दिया। रजत ने दरवाजा बंद किया और मुझे इशारा करके चुपचाप खाने के टेबल पर बैठने को कहा। उसके साथ ही मौली भी बैठ गई। सबने खाना शुरू किया, किंतु मेरी हैरानी की कोई सीमा ही नहीं रही, क्योंकि थाली, वो थाली जो अतिथि के लिए सजाई गई थी, वहां पर तो कोई था ही नहीं, किंतु कोई खाना खा रहा था, जैसे खाने की थाली में से खाना कम हो रहा था। टेबल पर पड़े हर डोंगे का ढक्कन मौली ने हटा दिया और उस अतिथि के चेयर की तरफ देख करके बोली, अच्छे से खाइए खाना। मैंने देखा कि एक चम्मच हवा में उठी और हर डोंगे से थोड़ा थोड़ा खाना निकला उस चम्मच से और उस अतिथि थाली में डाला गया। उसके बाद वो चम्मच हवा में उठती और उससे खाना गायब हो जाता। धीरे धीरे हर डोंगे, कभी इस डोंगे, कभी उस डोंगे से खाना लिया गया और प्लेट का पूरा खाना समाप्त हो गया। मैं तो जैसे खाना ही भूल गया, पर रजत ने मुझे इशारा करके चुपचाप खाना खाने को बोला। किंतु ऐसे कोई खाना खाया जाता है? हैरानी से तो मेरी भूख ही मर गई थी। फिर भी मैं धीरे धीरे एक चम्मच उठाता, थोड़ा खाना खाता, फिर चम्मच रखता। मैंने मौली और रजत की तरफ देखा, वो चुपचाप उस तरफ देख करके खाना खा रहे थे। थोड़ी देर बाद चेयर पीछे की तरफ खिसकी। रजत उसी तरफ देख करके बोला, देखिए यह है मेरा दोस्त अमित, कोलकाता से आया है। थोड़ी देर बाद फिर चुपचाप रहने के बाद रजत ने दरवाजा खोलने के लिए आगे बढ़ा। उसने दरवाजा खोला। खोलते ही घर के अंदर का ठंडा वातावरण अचानक गर्म होने लगा और दरवाजा बंद करते करते रजत बोल रहा था कि अगले वर्ष फिर से इस दिन का इंतजार करूंगा, आप आइएगा। और उसने दरवाजा बंद कर दिया। अब रजत कुछ आश्वस्तता सा दिखाई दे रहा था। अंदर आकर एक चेयर पर बैठ गया और मैं उसकी तरफ चुपचाप देखने लगा। मेरी चुपचाप रहने से रजत मेरे को देखकर बोला, बहुत हैरानी हो रही है ना? अब तुझे कुछ पूछने की जरूरत नहीं, मैं खुद ही तेरे को पूरी बात बताता हूँ। कुछ साल पहले की बात है, जलदा पहाड़ जंगल का नाम तो तूने सुना ही होगा, इधर से ज्यादा दूर नहीं है। वहां का एक बहुत ही नामी दामी मनुष्य है जिसका नाम था सुरेश मॉडल, जिसके पास करीब 120 बीघे जमीन थी। उसके खेतों में बहुत से लोग काम करके अपना रोजगार और घर चलाते हैं, या ये कह सकते हैं कि वो एक छोटा मोटा जमींदार ही था। इसी सुरेश मोड़ल के, मोड़ल के साथ मेरा परिचय बहुत ही अद्भुत तरीके से हुआ था। एक बार मैं बैंक में पैसा निकालने के लिए गया था और सुरेश आया था बैंक में पैसा जमा कराने। चेक जमा करा करके मैं अपना समय आने का इंतजार कर रहा था कि टोकन आएगा, मुझे पुकारा जाएगा तब जाऊंगा। और मैं एक कोने में बेंच पे बैठ गया। उसी समय मैंने देखा कि एक बहुत ही भद्र सज्जन पुरुष पैसा जमा करने वाले अकाउंट काउंटर पे जाकर के खड़े होकर बैग में से बहुत सारे नोट के बंडल निकाल रहे हैं और निकालकर काउंटर पर रख रहे हैं। उन्हीं नोटों के बंडल में से एक नोट का बंडल नीचे गिर गया। पहले तो मैंने सोचा कि शायद सज्जन पुरुष ने देख लिया है, किंतु बाद में ही मुझे एहसास हुआ कि उन्होंने नहीं देखा है और वो बार बार पैसा गिन रहे हैं। मैं जल्दी से वहां गया और उनके पैसे उठाकर उनके हाथ में दे दिए। सज्जन पुरुष ने मेरे को बहुत ही आश्चर्य से देखा। उन्होंने कहा कि अच्छा हुआ, मेरा हिसाब ही नहीं मिल रहा था। और उन्होंने नोट का बंडल हाथ से लिया और बोला कि भाग्यश आपने देख लिया था, नहीं तो मेरा बहुत नुकसान हो जाता। फिर उन्होंने सारे पैसे जमा करवाए। मैंने कुछ नहीं बोला और हंस दिया। अब चुपचाप आकर अपनी सीट पर बैठ गया।
पैसे जमा करके सुरेश जी भी मेरे पास आकर बैठ गए और मेरा परिचय पूछने लगे। थोड़ी ही देर में हमारा आलाप शुरू हो गया और पता नहीं कब यह आलाप दोस्ती में बदल गए। वह बहुत ही सज्जन पुरुष थे। उनसे दोस्ती करके मैंने जाना कि बहुत ही रसिक और आमोद प्रिय व्यक्ति हैं। धीरे धीरे दोस्ती बढ़ी, एक दूसरे के घर आना जाना भी शुरू हुआ। उन्होंने बहुत बार हम लोगों को घर पर खाने पर बुलाया। इसका तो हमें गिनती भी ठीक से याद नहीं है। एक दिन मौली ने ही मुझसे कहा कि हर बार हम ही लोग उनके घर पर खाना खाने जाते हैं, कभी उन्हें भी तो अपने घर बुलाइए। सुनकर मैं संग संग ही राजी हो गया और उसी रात को मैंने सुरेश को बुलाया कि अगले दिन आप खाने पर हमारे यहाँ पर आइए। सुरेश जी ने बोला कि ठीक है, मेरा एक अनुरोध है कि परसों शनिवार है, उसी दिन मैं आपके घर खाना खाने आऊंगा। पर मैंने हंसकर कहा, शनिवार को क्यों, रविवार आइए। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, शनिवार को आऊंगा, क्योंकि शनिवार को इसलिए क्योंकि जब मैं बहुत छोटा था तो मेरा जन्मदिन बहुत बढ़िया तरीके से मनाया जाता था। अब तो मेरे माँ बाप कोई नहीं है, तो मेरे को जब आप अपने जन्मदिन पर बुला ही रहे हैं तो अच्छे से खिलाइएगा। मैं अपने जन्मदिन के दिन आप ही के घर आकर खाना खाऊंगा। और हाँ, एक बात और, केवल इस जन्मदिन पर ही नहीं, मुझे अपने हर जन्मदिन पर निमंत्रण करना पड़ेगा। और हंसते हंसते मैं और मौली दोनों यह वादा करके बैठ गए कि हर शनिवार को, हर जन्मदिन जिस दिन शनिवार को पड़ेगा, आप हमारे घर आकर के खाना खाइएगा। और जाते जाते उन्होंने कहा कि सिर्फ एक अनुरोध है कि सिर्फ खाना ही खाना है, इसके सिवा मुझे और कुछ नहीं चाहिए। हम लोगों ने कहा कि अच्छा ठीक है, आप आइए तो सही। इसके बाद वो कुछ नहीं बोले। कि एक दिन बाद शनिवार था, रात के आठ बज गए। हम लोग टेबल सजा करके सुरेश जी का इंतजार कर रहे थे, किंतु उनका तो कहीं पता ही नहीं था। अचानक रात को नौ बजे दरवाजे पर आहिस्ते से खटखट हुई। हमने सोचा कि कोई और है, क्योंकि सुरेश जी तो कभी खटखट नहीं करते, हमेशा कॉलिंग बेल बजाते हैं। फिर भी मैंने जाकर के दरवाजा खोला तो देखा सुरेश जी हैं, सर से पैर तक चादर को ओढ़े हुए। मेरे को बहुत हैरानी हुई। उन्होंने मुझे देखते ही सर हिलाया कि तबीयत ठीक नहीं है, आना नहीं चाहता था, किंतु वादा किया था इसलिए आज आया हूं। गला उनका थोड़ा भारी लगा, किंतु मैंने कुछ बोला नहीं। उन्होंने चद्दर हटाई नहीं और बोला, कुछ मत बोलना भाई, बहुत जल्दी में हूं और जल्दी ही चला जाऊंगा, मुझे खाना दे दो, बहुत दूर जाना है। मैंने पूछा, बहुत दूर? कितनी दूर? सुरेश ने कोई उत्तर नहीं दिया। जल्दी जल्दी खाना शुरू किया और खाते बोला, अच्छा अब मैं चलता हूं, मेरा खाना हो गया और मेरे पास बैठने का टाइम नहीं है, चलता हूं, बहुत दूर जाना है। मुझे बहुत ही अद्भुत लगा, क्योंकि सुरेश जी तो ऐसे इंसान नहीं थे जो इस तरह का व्यवहार करें।
पर फिर भी क्या किया जा सकता है? हो सकता है कि तबीयत उनकी सचमुच खराब हो, हम दोनों ने सोचा, शायद इसलिए ऐसा कर रहे हैं। किंतु इसके ठीक पंद्रह मिनट बाद ही सुरेश जी के मुनीम जी आए। उनको उन्होंने मुझे देखकर कुछ बोलना ही चाहा था कि मैंने कहा, अरे आप सुरेश जी तो अभी थोड़ी देर ही पहले यहाँ से चले गए हैं। मुनीम जी मेरी तरफ देख करके हकबका गए और बोले, क्या? मुझे लगा जैसे वो बोल रहे हैं कि मैं झूठ बोल रहा हूं। मैंने कहा, ना ना, मैं भूल भाल नहीं बक रहा हूं, वो अभी आए हैं, थोड़ी देर पहले ही गए हैं, उन्होंने खाना खाया, थोड़ी देर पहले गए हैं। मुनीम जी को बहुत आश्चर्य हुआ। उन्होंने कहा, ऐसा हो ही नहीं सकता। मैंने पूछा, क्यों नहीं हो सकता भाई, यहाँ खाना खाया है, देखो टेबल भी अभी साफ नहीं हुई है, मेरी बीवी भी तो है, मैं क्यों आपसे झूठ बोलूंगा? मुनीम जी ने कहा, नहीं बाबू, कैसे हो सकता है, बाबू आपके पास कैसे आ सकते हैं, क्योंकि आज शाम को साढ़े छह बजे उनके खेत के पास एक हाथी ने उनको अपने पैरों से कुचलकर इतनी जोर की टक्कर मारी कि वे उछलकर इतने दूर गिरे कि उनकी पूरी हड्डियां, चेहरा सब मचल गया, कि उनकी तरफ देखा भी नहीं जा रहा है। इसलिए तो मैं गाड़ी लेकर आपको लेने आया हूं। सुनते ही मेरे को बहुत आश्चर्य और मैं जल्दी से उनके साथ हो लिए और जाकर देखा, इतना विभत्स दृश्य है, इतना विभत्स कि देख नहीं सकता। और गांव के लोगों ने जो बात बताई उसको तो हैरान कर देने वाली ही थी कि हाथी कभी कुछ नहीं भूलते, यहां तक कि प्रतिशोध लेना तो वो कभी छोड़ते ही नहीं। आज भी यह घटना हुई है। आज से ठीक पांच साल पहले एक बड़ा हाथी अपने बच्चे के साथ अक्सर सुरेश के खेतों पर हमला करता हुआ हमला करता था और सुरेश के खेतों को जिससे काफी नुकसान पहुंचता था। कुछ दिन सहन करने के बाद सुरेश ने ग्रामवासियों के साथ परामर्श करके हाथी के लिए एक फंदा बनाया। उन्होंने खेतों के बीचों बीच एक गड्ढा किया, बहुत बड़ा गड्ढा, और उसके बीच पतली पतली टहनियां और पत्ते रख करके उसको समतल कर दिया कि हाथी को पता ना लगे कि यहाँ गड्ढा है। दो एक दिन बाद हाथी फिर अपने बच्चे के साथ आया और उसने खेतों को नष्ट करना शुरू किया, किंतु बाद में उस गड्ढे पे पैर पड़ते ही बड़ा हाथी उसमें गिर गया, किंतु उसके गिरते ही छोटा हाथी वहां से भागकर दूर खड़ा हो गया और देखने लगा। बाद में उस हाथी को सुरेश ने वन विभाग के लोगों की मदद से निकालकर चिड़ियाघर में भेज दिया, किंतु बड़े हाथी के गिरते ही जो छोटा बच्चा वहां से भाग गया था और कुछ दूरी पर खड़े होकर अपनी मां का हाल देख रहा था, और आज ठीक पांच साल बाद उसका कुछ पता ही नहीं चला कहाँ गया, कैसे रहा, कुछ भी नहीं।
और आज शायद वो अपनी माँ का प्रतिशोध लेने पांच साल बाद आया। सुरेश जी के खेतों में पांच साढ़े पांच बजे तक बहुत सारे मजदूर काम करते थे। छह बजे सुरेश जी खेतों में आकर कामकाज घूम घूम कर देखते, उसके बाद एक चेयर पर बैठकर मजदूरों को पैसे वगैरह देते थे। छोटा हाथी यह सब लक्ष्य करके देख रहा था और उस दिन अचानक आक्रामक होकर भागता हुआ आया। ऐसा लगा कि जैसे कोई पागल हाथी है। सब लोग इधर उधर भागने लगे, किंतु सुरेश जी को भागने का मौका नहीं मिला। भागना चाहते थे किंतु भाग नहीं सके। आते ही हाथी ने उस, उनको अपने पैरों से दबाकर ऐसा जोर की धक्का मारा और उसके बाद खुद भाग गया। लोग उसके पीछे भागे किंतु उस हाथी का कहीं पता ही नहीं चला, जैसे कि कहीं गायब हो गया। और आज तक भी दो तीन दिन बाद भी लोगों ने बहुत ढूंढा, वो हाथी कहीं नहीं मिला। और कहते हैं कि आज तक भी लोग उस हाथी का पता कर रहे हैं, पर आज तक हाथी नहीं मिला। देर चुप रहने के बाद मैं बोला कि इसका मतलब तुम बोलना चाहते हो कि इससे, किंतु इसके पहले ही रजत बोल पड़ा, मैं कुछ बोलना नहीं चाहता, पर तुम विश्वास करो और चाहे ना करो, किंतु आज जो तुमने अपनी आंखों से देखा, क्या वो विश्वास योग्य नहीं है या तुम्हें विश्वास नहीं होता? मेरा मन हुआ कि कह दूं मुझे विश्वास नहीं है, किंतु कह ही नहीं सका। मुंह से बात ही नहीं निकल पाई। मैं अपनी चेयर पर स्थिर बैठा रहा।